नीली मस्जिद नई दिल्ली के हौस खास इलाके में स्थित है। इसे सुल्तान सिकंदर लोधी के शासन के दोरान 1505 इसवी के आसपास बनाया गया था जब खान आजम मसनादी अली ख्वास खान गवर्नर थे। इस मस्जिद को ख्वास खान के बेटे की दाई और देखभाल करने वाली कासुमबिल ने बनवाया था। इसमें तीन खंड हैं और मध्य खंड में एक बड़ा गुमबद है और उपर कुछ मीनारे हैं। पूर्व दिशा को नीली टाइलों की एक पटी से सजाय गया है जो मस्जिद को नीली मस्जिद का नाम देता है लेकिन आब इसके केवल अवशेश ही बचे हैं। केंद्रिय महरापपर और नीली टाइलों के उपर सुन्दर सुलेख है। मस्जिद का प्रांगन दिवारों से घिरा हुआ था और दोनों तरफ दो बुर्ज हैं। यह एक सक्रिय मस्जिद है और लोग आज भी यहां नमाज पढ़ते हैं।